बहुत ज्यादा डरना। जब आपको बहुत ज्यादा डर लगेगा तो क्या हो जाएगा, ऐसे ऐसे कांपने लगोगे तुम, समझे? जैसे जैसे ssc gd का पेपर नजदीक आएगा तुम्हारी रूह कांपना शुरू हो जाएगी, समझे बात को? लेकिन अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो आपकी कभी रूह नहीं कांपेगी। अगर आप पूरी तैयारी के साथ मैदान में उतरोगे, आपके अंदर कॉन्फिडेंस है, आप अंतिम के मॉक टेस्टों में बहुत अच्छा स्कोर कर रहे हो, तो आपकी बिल्कुल भी रूह नहीं कांपेगी। नहीं तो एग्जाम सेंटर में जाके अक्सर लोग अपना नाम तक भूल जाते हैं, ये हमने देखा। हकीकत बता रहा हूं मैं, एग्जाम सेंटर पे अपनी सीट पर बैठ गए अपना ही नाम भूल जाते हैं और सोचते हैं मेरा सरनेम क्या है, है? क्यों? दिमाग पर इतना ज्यादा प्रेशर रहता है उस समय हॉल में कि भूल जाता है। कौन? जिसकी तैयारी अच्छी नहीं है, नौकरी लगना मजबूरी है। देखो, जिसकी नौकरी लगना मजबूरी नहीं है उसकी तो रूह कभी नहीं कांपेगी, क्यों? उसको लगना ही नहीं है, वो तो बस टाइम पास के लिए जा रहा है एग्जाम सेंटर पर। कौन सा वो बंदा अंदर जाएगा उसके चाल ढाल से पता चलता है। जिसको नौकरी लगना ना ऐसे जाएगा, सर से वहां खड़े रहेंगे, किधर है मेरी मेरी चेयर, बोलेंगे इधर, ऐसे वो एंट्री ऐसे करेगा। जब बाहर से उसका हाव भाव पता चल जाता है, जैसे मान लो तुम वो एडमिट कार्ड लेके जाओगे ना, मान लो ये टीचर खड़े हैं तो बताओ कैसे जाएगा। देखो मैं तुमको रियलिटी बताता हूँ, वहां एग्जाम सेंटर पे तुम देखोगे जिस बच्चे की बिल्कुल तैयारी नहीं है, वो सिर्फ टाइम पास के लिए आया, वो एंट्री कैसे करेगा, ऐसे जाएगा ऐसे, उसको कोई मतलब नहीं है क्या बता रही है, बोलेंगे उधर जाना है, ऐसे जाएंगे वहां एग्जाम सेंटर के, मेरी कुर्सी बोला उधर रही, जाकर कंप्यूटर के माउस को लेके ऐसे, अच्छा फिर ऐसे चारों तरफ देख के कहाँ ठीक है। अब वही पढ़ने वाला बच्चा रहेगा ना, वो ऐसे जाएगा एग्जाम सेंटर के बाहर से ही ऐसे ऐसे पूछेगा, फिर वहां कंप्यूटर रूम में मेरा नंबर कहाँ है, बोले तेरा वहां वहां बैठेगा चुपचाप देखेगा कंप्यूटर में कोई मिस्टेक तो नहीं है, टेबल को थोड़ा साफ वाफ करके, हाँ पहले तो प्रणाम करेगा वहां जी कि भगवान जो कुछ हो ठीक हो, अच्छा जाए एक घंटा। ये रियलिटी है। तो उसकी तो कोई रूह नहीं कांपेगी, जिसकी तैयारी है उसकी भी रूह नहीं कांपेगी। अब जिसकी नौकरी लगना भी जरूरी है, घर वाले सोच रहे हैं कि भाई नौकरी लग के आए बेटा तभी काम चले, और तैयारी नहीं है, वो फिर फेल हो जाता, फिर वो कुर्सी पे बैठ के पता क्या करता है, मेरा सरनेम क्या है, ऐसे करता है फिर, समझे बात को? इसलिए तैयारी के साथ उतरना मैदान में। आप एग्जाम देने देखो, मैंने आज तो एक रियलिटी बताता हूं, मैंने आज तक वो एग्जाम ही नहीं दिया जिसको मैंने फाइट नहीं किया। मैंने वो एग्जाम ही नहीं दिया, जो एग्जाम दिया वो फाइट किया। क्यों? जिसकी तैयारी नहीं है वो एग्जाम दिया ही नहीं मैंने। अब मैंने चार एग्जाम दिए, चारों फाइट है। इसलिए ध्यान रखना, अगर आपकी तैयारी है तो ही एग्जाम सेंटर पे जाओ, नहीं तो जाओ ही मत। सिर्फ वहां भीड़ बढ़ाने के लिए नहीं जाना है किला जी, समझ आई बात? एसएसबी एसएसबी ना।